बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैंने बनाई है chana biryani। आपने चिकन बिरयानी भी खाई है, बीफ बिरयानी भी खाई है और मटन बिरयानी भी खाई होगी, लेकिन आपने chana biryani नहीं खाई होगी। ये बहुत मज़ेदार बनती है और बहुत ही इजी रेसिपी है। अगर आपको चिकन बिरयानी नहीं पसंद तो आप एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करके देखें, यकीन माने आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो चलें इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे मैंने किस तरीके से बनाया है मैं आपको बता देती हूँ और इसके लिए मैंने जो चीज़ें ली हैं वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये वो चीज़ें हैं जो मैं chana biryani में इस्तेमाल करूँगी। दो यहाँ पे मैंने लार्ज साइज़ के टमाटर लिए, इसे मैंने काट लिया है। दो यहाँ पे मैंने प्याज लिया है, प्याज भी बड़े साइज़ के थे। थोड़ा सा मैंने पुदीना लिया है, दो चम्मच के करीब है। आधा कप मैंने यहाँ पे सब्ज़ धनिया लिया है। चार सब्ज़ मिर्चें लिए, सब्ज़ मिर्चों को मैंने दो हिस्सों में काट लिया है। और एक टमाटर लिया, इसे मैंने स्लाइसिस में काटा है। दो लीमू, इसे भी मैंने गोल स्लाइसिस में काट लिया है। दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट, एक चम्मच पिसा हुआ ज़ीरा, दरदरा किया हुआ सूखा धनिया, ये भी एक चम्मच लिया है, आधा चम्मच हल्दी, ज़रूरत के मुताबिक नमक, ये डेढ़ चम्मच नमक है। और यहाँ पे मैंने बॉयल किए हुए चने लिए हैं, इसे मैंने अच्छे तरीके से देखें बॉयल कर लिया है। इसमें मैंने नमक डाल के इसे बॉयल किया था। और खड़े मसालों में यहाँ पे लिए तकरीबन पच्चीस से तीस काली मिर्चें, दो बादियान के फूल, दो पत्ते मैंने तेज़पात के लिए हैं, बड़ी इलायची लिए दो अदद, छोटी इलायचियाँ चार, दो दालचीनी की स्टिक्स ली हैं, एक चम्मच मैंने ज़ीरा लिया है। केवड़ा एसेंस इसमें डालेंगे हम दो चम्मच। और यहाँ पे मैंने चावलों को बॉयल कर लिया है, एक किलो चावल लिए थे, इसे मैंने एटी परसेंट तक बॉयल कर लिया है। एटी परसेंट से ज़्यादा हमने चावलों को बॉयल नहीं करना है। तो अब एक हम कढ़ाई लेंगे, इसमें हम डालेंगे एक चम्मच, एक कप घी। घी को हम अच्छी तरह गर्म कर लेंगे। तो देखें घी गर्म हो चुका है। अब इसमें हम खड़े मसाले डाल देंगे और इसे हम सिर्फ एक मिनट तक फ्राई करेंगे। एक मिनट से ज़्यादा नहीं करना है वरना ये जल जाएंगे। तो एक मिनट तक हम इसे ऑयल घी में भून लेंगे। तो एक मिनट हो चुका है। अब मैं इसमें डालूंगी प्याज कटे हुए। और प्याज़ों को हमने ज़्यादा इसका डार्क कलर नहीं निकालना है, बस लाइट गोल्डन कलर होने तक हमने इसे पकाना है। तो देखें प्याज हमारे लाइट गोल्डन हो चुके हैं, हमने इसका कलर बिल्कुल भी नहीं निकालना। अब इसमें हम डालेंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट और इसे भी हम सिर्फ दो मिनट पकाएंगे इसमें।
तो अदरक लहसुन का मैंने दो मिनट तक इसमें भून लिया है। अब मैं इसमें डालूँगी कटे हुए टमाटर और सब्ज़ मिर्चें। एक बार इसे अच्छी तरह हम मिक्स कर लेंगे, फिर बाकी के मसाले हम इसमें ऐड करेंगे। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी लाल मिर्चें, धनिया, हल्दी, नमक, ज़ीरा पाउडर। और इसमें मैं एक चम्मच के करीब बिरयानी मसाला डाल दूँगी। ये मैंने आपको पहले नहीं दिखाया था, इससे बहुत अच्छा इसका टेस्ट आएगा। अगर आप नहीं डालना चाहते तो बेशक ना डालें, मैंने सिर्फ एक चम्मच इसमें डाला है। अच्छी तरह हम इसे मिक्स कर लेंगे और इसमें हम थोड़े से पानी का छींटा लगाएंगे ताकि मसाले जले ना। ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, बस थोड़ा सा ही पानी डालेंगे और अच्छी तरह हम इसे हिला लेंगे। तो मसालों को मैंने अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। अब जो मैंने चने बॉयल किए थे वो इसमें डाल देंगे। अच्छे से हम इसे हिलाएंगे। अब मैं इसे तकरीबन पाँच मिनट के लिए कवर कर दूंगी ताकि जो मसाले हैं वो चने के अंदर अच्छे से उसका जायका चला जाए। तो पाँच मिनट के लिए हम इसे कवर करेंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं। टमाटर भी अच्छी तरह गल चुके हैं और जो प्याज थे वो भी अच्छी तरह गल चुके हैं। इसे हम एक बार मिक्स कर लेंगे। इसे मैंने अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें दो चम्मच केवड़ा एसेंस डाल दूंगी। इससे बिरयानी का जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा आएगा। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप ना डालें, लेकिन इससे बिरयानी बहुत ही मज़ेदार बनेगी। अच्छी तरह इसे हम मिक्स कर लेंगे। ये हमारा मसाला बिल्कुल तैयार हो चुका है। चूल्हे की आग मैं अब बंद कर दूंगी और इसे हम नीचे उतार लेंगे।
तो यहाँ पे मैंने एक बड़ा बर्तन लिया है, ये जो हमने चने तैयार करके रखे हैं, ये सारे इसमें हम डाल देंगे। हम चावल जितने बड़े बर्तन में डालेंगे, पकाएंगे उतने ही ज़्यादा वो अच्छे बनेंगे। इसे हम फैला देंगे। और जो मैंने आपको टमाटर दिखाए थे गोल स्लाइसिस में कटे हुए, वो इसमें मैं डाल दूँगी। इस, ये मैं इसलिए डाल रही हूँ कि इससे ना चावलों में बहुत अच्छी सी खटास आएगी। मैंने टमाटर पहले भी इसमें डाले थे, अब मैं इसमें डालूँगी। ये कच्चे कच्चे से टमाटर इसमें बहुत मज़ा करेंगे और लीमू अब इसमें डाल देंगे। और अब इसके ऊपर मैं धनिया कटा हुआ डाल दूँगी। और साथ ही हम इसमें पुदीना भी डाल देंगे। पुदीने से भी चावलों में बहुत अच्छी खुशबू आएगी। और अब मैं इसके ऊपर डालूँगी बॉयल किए हुए चावल। ये सारे चावल मैं इसके ऊपर डाल दूँगी। मैं इसकी तय नहीं बना रही हूँ, सिर्फ ऐसे नीचे चने और ऊपर चावल। बिरयानी जो हम तय वाली बनाते हैं उसमें तो हम दो तीन तय लगाते हैं, इसमें मैंने नहीं लगाई है। चावलों को हमने सेट कर लेना है। आप देखिए कि मैंने चावलों को 80 परसेंट तक पकाया है, इससे ज़्यादा नहीं। बाकी की जो 20 परसेंट है वो दम में पकेंगे। तो अब मैं इसके ऊपर डालूँगी फूड कलर। फूड कलर आप अपनी पसंद का जो आपको पसंद हो कलर आप वही डालें। मैंने यहाँ पे रेड और येलो दो कलर मिलाकर मैंने इसके ऊपर डाला है। तो इसे अब मैं दम पे रख दूँगी पंद्रह मिनट के लिए। तो पंद्रह मिनट हो चुके हैं, बहुत अच्छा ज़बरदस्त चावलों को दम आ चुका है। एक बार हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने दो कलर इसमें मिक्स करके डाले थे तो कितना खूबसूरत इसका कलर आया है। अगर आप चाहें तो इसमें सिर्फ ऑरेंज कलर भी डाल सकते हैं। तो देखें ये तीन कलर हैं इसमें, एक येलो है, ऑरेंज और वाइट। तो आप देखें कि चावल भी कितने ज़बरदस्त खिले खिले से बने हैं। अब हम इसे डिश आउट कर लेते हैं। आपको देखने में अंदाज़ा हो रहा होगा कि हमारी chana biryani कितनी ज़बरदस्त बनी है।
तो अब हम इसे डेकोरेट कर लेते हैं धनिए के साथ। आप चाहें तो खीरा वगैरह डाल के उससे भी इसे डेकोरेट कर सकते हैं। मैं सिर्फ इसके ऊपर धनिया के पत्ते डाल रही हूँ। तो देखें, बहुत ही मज़ेदार हमारी chana biryani बनके तैयार है। आप ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो मुझे कमेंट करके लाजमी बताएं कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी। तो कैसी लगी आज की मेरी ये वीडियो? अगर आपको मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ में दिए गए बेल के आइकन को भी लाजमी प्रेस करें ताकि मैं आप लोगों के लिए अच्छी से अच्छी रेसिपी लेकर आऊँ। अब मैं आपसे इजाज़त चाहती हूँ, मिलते हैं किसी और न्यू वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।